एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका मेरे यूट्यूब चैनल Toofanisamyak में। तो दोस्तों आज मैं Samyak jain प्रस्तुत हुआ हूँ आपके सामने एक बेहतरीन नए टॉपिक के साथ। दोस्तों आज हम बात करेंगे बहुत ही बेहतरीन टॉपिक, ज़िद्दी न होने के क्या लक्षण होते हैं इंसान के अंदर, किसी काम के प्रति ज़िद्दीपन न होना इंसान के अंदर किन कारणों की वजह से आता है, उस आज उन, उन कारणों को मैं बताऊंगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा दोस्तों आप सभी से कि मैं, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और बेल आइकन को हिट कीजिए जिससे आने वाली सारी वीडियोज़ आप तक आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचती रहे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों कारण नंबर एक क्या होता है कि जब इंसान अपनी इच्छा को अपनी आखिर में रियलिटी में को करना क्या चाहता है, ये इस बात को अपने लक्ष्य को परिभाषित करने में, उसको आइडेंटिफाई करने में, डिफाइन करने में जब फेल होता है ना, तो एक कारण ये होता है एक ज़िद्दीपन ना पैदा होने का अंदर से अपने काम के प्रति। तो अपने निर्णय में देरी करना एवं अपने काम के प्रति आलस दिखाना, है ना, आलस के साथ साथ देरी करना, विलंब करना और बहाने बनाना, उसको धीरे धीरे टालना, समय के प्रति कोई समय समय से कोई काम ना करना, ये भी एक ज़िद्दीपन न होने के होने का कारण है इंसान के अंदर, जो कि ज़्यादातर इंसानों के अंदर पाया जाता है ये लक्षण। इसी तरह से इसी तरह से दोस्तों जो विशेष ज्ञान होता है, स्पेशल नॉलेज जो होती है, उसको प्राप्त करने में जो इंसान फेल हो जाता है, उसके अंदर अपने काम के प्रति रुचि और ज़िद्दीपन जो कि दृढ़ता होती है वो कम हो जाती है। इसी सीरीज़ में दोस्तों निर्णय ना ले पाना, डिसीजन मेकिंग ना होने के कारण और अपने अप, सीधे सीधे मुद्दों पर काम करने की जगह इधर उधर की बातें करना, घुमा फिरा के सारे काम करना और अपनी गलती दूसरे पर थोपना, अपने कामों का परिणाम दूसरों पर थोपना और दूसरों के भरोसे रहना, यह भी एक कारण है कि दो कि लोगों के अंदर अपने काम के प्रति ज़िद्दीपन नहीं रहता, वो फेल हो जाते हैं। दोस्तों कारण नंबर पाँच है जो कि लक्षण ज़िद्दी ना होने का पाया जाता है अपने काम के प्रति लोगों में, वो उसका एक यह भी कारण है कि जो लोग समस्याओं का समाधान करने की बजाय उन उन समस्याओं के समाधान के लिए प्लानिंग और करने की बजाय अपने दूसरों के भरोसे रहते हैं, तो उनके अंदर अपने काम के प्रति जब तो रुचि नहीं होगी, जब दृढ़ता नहीं होगी, तो ज़िद्दीपन होने का भाव कहाँ से आएगा दोस्तों। एक लक्षण होता है दोस्तों आत्मसंतुष्टि, जिसको बड़े-बड़े लोग एक बीमारी बताते हैं, जिसका इलाज बहुत कम पाया जाता है। आत्म संतुष्टि, जो इंसान अपने आप से एक जो जो काम वो कर रहा है, छोटे काम से भी, जैसे काम से भी संतुष्ट हो गया, तो वह इंसान, उस इंसान के अंदर ज़िद्दीपन और उस काम अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की, सक्सेस होने की, बड़ा कुछ करने की ज़िद्दीपन नहीं पैदा होता, उसको काम करने का मन नहीं होता दोस्तों। न्यूट्रल रहना, आमतौर पर किसी किन्हीं कोई भी समस्या, कोई भी अवरोध, मान लो कोई ब्रेकर आया, कोई कोई गिरावट आई काम में, कुछ फेलियर आया तो उससे डर, उसका सामना करने के, उससे डर के पीछे हट जाना, ये भी एक कारण होता है दोस्तों फेल होने का, जिसके जिसके कारण जिसके कारण लोगों के अंदर ज़िद्दीपन, जो ज़िद्दीपन ना होने का लक्षण है वो बहुत खतरनाक पाया जाता है। ये भी एक किसी की गलती के लिए किसी और को दोषी बनाना और एक पर एक सही सिचुएशन में अपने आप को ढालना और एक मतलब जो सूटेबल कंफर्ट जोन है उसमें रहने की आदत डालना, ये भी एक ज़िद्दीपन ना होने का कारण है दोस्तों, जिसके कारण कई सारे लोग सक्सेस होते होते भी अनसक्सेसफुल हो जाते हैं, जो कि बहुत गंदा कारण है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ यहाँ तक कि आपको ये सारी नॉलेज, ये सारी बातें आपको अच्छी लगी होंगी, ये सारे लक्षण आपको जानकर कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिला होगा दोस्तों। तो आपसे उम्मीद करता हूँ आप मेरी बात समझ गए होंगे। तो दोस्तों अगर आपको ज़रा भी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब नए चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें। और आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में प्लीज़ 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 ये बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो।